तो target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि दैनिक सायंकाल समाचार के इस वीडियो में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी Testbook का ये ईयरली पास ले सकते हैं। इसमें एक, एक क्वार्टर डिस्काउंट ऑफर चल रहा है और जिसमें आपको केवल तीन सौ पचहत्तर रुपये में एक साल के लिए अनलिमिटेड भर्तियों के mock test में भाग लेने का मौका मिलेगा। Testbook में पाँच सौ पचास, साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा भर्तियों के mock test दिए हुए हैं और इसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, लेकिन आपको ये छूट तभी मिलेगी जब आप इस कोड को यूज करेंगे TWP, नहीं तो फिर चार सौ निन्यानवे में ही आपको मिलेगा। और अगर आप इस कोड को यूज करेंगे तो इसमें पच्चीस प्रतिशत की छूट मिल जाएगी और तीन सौ पचहत्तर रुपये में साढ़े पाँच सौ परीक्षा, यानी चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे रेलवे की कर रहे हो, चाहे बैंक की कर रहे हो, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी की कर रहे हो, चाहे यूपीपीएससी की कर रहे हो, चाहे वो पुलिस भर्ती कर रहे हो, सभी भर्तियों की जो टेस्ट सीरीज है, mock test है, वो Testbook में उपलब्ध है और वो भी बारह भाषाओं में। देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है बारह लैंग्वेज, ये देखिए बारह भाषाओं में उपलब्ध है और चौदह लाख से विद्यार्थी ज़्यादा इसमें जुड़े हुए हैं। बात करते हैं अड़सठ सौ शिक्षक भर्ती की। ऐसा लग रहा है कि अब ये जो शिक्षक भर्ती है वो समाप्त होने वाली है और जहाँ तक मेरी बात हुई है कई लोगों से जो इस केस की पैरवी कर रहे हैं और बहुत सारे अधिवक्ताओं से, तो इस केस में अगर इसकी जो सबसे बड़ी समस्या है तारीख लगने की, जैसे अभी काफ़ी दिनों बाद तारीख लगी है, ज़्यादा से ज़्यादा इसकी दो तारीखें और बची हैं, दो तारीखों में ये जो केस है वो ऑर्डर इसका रिजर्व हो जाएगा। इस ऑर्डर के रिजर्व होते ही जब इसका ऑर्डर आ जाएगा और इनका हला भला जो कुछ भी होना होगा अगर वो हो जाता है तो उसके बाद में आपकी नई शिक्षक भर्ती की जो राह है वो खुल सकती है। और अभी तेरह तारीख को इस केस की सुनवाई हुई थी, उसमें जज साहब ने ये कहा था कि ये पता करिए कि उनहत्तर हज़ार जो शिक्षक भर्ती हुई थी उसमें ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है। कोर्ट ने सूची मांगी है और रिक्त पदों का विवरण विवरण मांगा है, तो हो सकता है कि अगर पद ज़्यादा होंगे तो उसमें विचार कर सकती है कोर्ट, जो भी चीज़ें हों। तो यहाँ पर देखिए ये जो पत्र है वो सभी समस्त बेसिक शिक्षा अधिकारी को भेजा गया पंद्रह सितंबर को और यहाँ पर यानी कि कल उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया दिनांक यहाँ पर लिखा हुआ है, जो काउंसलिंग हुई थी उसमें अनुपस्थित अभ्यर्थियों के संबंध में। तो ये जो ये विवरण है वो सभी कार्यालय से मांगा गया है और उसके लिए नीचे यहाँ पर प्रारूप भी बताया गया है और साथ में विद्यार्थी भी लगे हुए हैं, कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो पदों का विवरण है, पूरा का पूरा जो विवरण है वो अच्छी तरीके से जल्दी से पहुँच जाए। और ये वो प्रोफार्मा है जिसमें लिख करके भेजना है उनहत्तर हज़ार में पदों की संख्या कितनी थी, कार्यभार कितने लोगों ने ग्रहण किया है, कितने लोगों ने ग्रहण नहीं किया है, कार्यभार ग्रहण न करने का कारण भी बताना है और जो मामले कोर्ट में चल रहे हैं, बहुत सारे मामले चल रहे हैं, तो उसका विवरण भी लिखना है। अगली सुनवाई 19 तारीख को होनी है, 19 सितंबर की डेट लगी है। अब हम लोग बात करेंगे EWS आरक्षण की और उसके बाद में बात करेंगे RO ARO नई वैकेंसी के बारे में। बहुत जबरदस्त जानकारी मिली है। कभी आरक्षण के पक्ष में, कभी आरक्षण के विरोध में लगातार अभियान चलते रहते हैं। और पिछले जब से कुछ दिनों से, जब से मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा, लगभग 3 दिन हो चुके, 5 जजों की जो पीठ है वो लगातार सुनवाई कर रही है, तब से ये एक अभियान भी चलाया जा रहा है कि EWS जो आरक्षण उसको समाप्त किया जाए। और यहाँ पर देख सकते हैं ये आज ट्रेंड भी करता रहा है ट्विटर पर। ये देखिए 34,000 से ज़्यादा ट्वीट हो चुके थे। तो हालांकि कोर्ट में इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, कोर्ट तो जो संविधान सम्मत होता है वही ऑर्डर देती है। आरक्षण में बहुत सारे विवाद आ चुके हैं, चाहे पुराना वाला आरक्षण हो चाहे नया वाला आरक्षण हो, और इसमें एक सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की आवश्यकता भी थी। और हो सकता है कि इस जिस, जिस तरीके से पिछली बार सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा ऑर्डर दिया था कि 50% से ज़्यादा आरक्षण नहीं हो सकता है, और उसी तरीके से हो सकता है कि इस बार भी कुछ नया ऑर्डर देखने को मिले। नहीं तो इसी तरीके से कोई किसी को आरक्षण दे देगा, कोई किसी को आरक्षण दे देगा, कोई आरक्षण बढ़ा देगा। और जैसे हम लोगों ने सुना था अभी महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण, जाट आरक्षण और अलग साउथ में बहुत सारे आरक्षण दिए जाते हैं। किसी किसी राज्य में 70% आरक्षण, किसी ने मुस्लिमों के लिए आरक्षण। तो इन सब बिंदुओं को भी ध्यान में रख करके सुनवाई हो रही है। और देखते हैं, फिलहाल सुनवाई लगातार सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। और अब हम लोग बात करेंगे RO ARO के बारे में। मुझे आज पुख्ता जानकारी मिली है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी इसके बारे में फ़ोन भी कर रहे थे और इस भर्ती का इंतजार भी कर रहे हैं। RO ARO के बारे में ताज़ा जानकारी ये मिली है कि लोक सेवा आयोग ने अपनी तैयारी पूरी कर रखी है, केवल कुछ और अगर पद आ जाते हैं। लोक सेवा आयोग का तो ये भी कहना है कि अगर 200 के पद आसपास जो पद हैं ये अगर कंप्लीट हो जाएंगे, लोक सेवा आयोग में आ जाएंगे, तो ये लोक सेवा आयोग विज्ञापन निकाल देगा। क्योंकि जब तक परीक्षा होगी तब तक पूरे पद आ ही जाएंगे और वो पद जुड़ जाते हैं जब तक परीक्षा नहीं होती है। तो विज्ञापन के समय ही लोक सेवा आयोग चाहता कि 200 पद हो जाएं, जो विज्ञापन निकले तो उसमें 200 पद रहें, और पद वास्तव में बहुत ज़्यादा रिक्त हैं, रिकॉर्ड रिक्त हैं। और जब आपका रिजल्ट आएगा या जब तक भर्ती आपकी कंप्लीट होगी तब तक आपको आश्चर्य होगा जिस तरीके से दो हज़ार चौदह में पदों की संख्या बढ़ी थी, और हालांकि अभी तो नहीं बढ़ी, चौदह में बढ़ी थी, तो बा आ, मतलब बहुत कुल मिलाकर मुझे जो जानकारी मिली है सचिवालय में बहुत ज़्यादा, अभी आप लोगों ने देखा होगा डीसीपी हुई थी, डीसीपी हुई थी और 280 आरओ चले गए, सेक्शन ऑफिसर बन गए, और कुछ पहले से भी पद रिक्त थे, और 280 तो ये पद मतलब अभी जो रिक्त हुआ ये 280 है, उसके पहले भी जो रिटायरमेंट वगैरह होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसकी वजह से जो रिक्तियाँ पड़ी थी। तो आरओ की बहुत सारे और बहुत सारा एआरओ का भी प्रमोशन हुआ है, डी डीसीपी कंप्लीट हो चुकी है, प्रमोशन हो चुका है सचिवालय में। और वहाँ पर कुछ मामला ये है कि कुछ लोग जो हैं उनको अच्छा आ, पसंद नहीं आ रहा विभाग, जो A R O A R O में गए हैं उनको ये टेबल पसंद नहीं आ रही है, वो ज्वाइन नहीं कर रहे हैं कुछ लोग। तो बहुत सारी समस्याएं इस समय चल रही हैं सचिवालय में। सचिवालय में बहुत ज़्यादा व्यस्तता है, इसकी वजह से जो सचिवालय है वो अधियाचन लोक सेवा आयोग को नहीं भेज पा रहा है। पद तो रिक्त हैं, पदों की संख्या तो लगभग टोटल 700 पद रिक्त हैं, 700 पद R O A R O के लगभग रिक्त हैं, लेकिन इन पदों का जो अधियाचन है वो अभी लोक सेवा आयोग आ नहीं पा रहा है। और ये अधियाचन आ जाएगा, बहुत जल्दी आ जाएगा, क्योंकि ये महत्वपूर्ण पद होते हैं। और ये जो डीसीपी है बहुत दिनों से हुई नहीं है, हुई नहीं थी। दो हज़ार दस की जो आर ओ है उनका प्रमोशन अभी हुआ है, 2013 की भी कुछ आर ओ का प्रमोशन हुआ है अनुभाग अधिकारी में, उसके बाद में इसके ऊपर होते हैं डिप्टी और बहुत सारे, तो अंडर, अंडर और डिप्टी। तो ये जो पद है वो लगभग कम से कम आपकी जो वैकेंसी है 700 तो जाएगी, अनुमान है 700 के आसपास जाएगी जब भर्ती आपकी कंप्लीट होगी। लेकिन अभी जो मेन समस्या कि अभी जो अधियाचन है वो नहीं आया है, तो अभी ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ये जो रिक्त पदों का विवरण वो अगले महीने आ जाएगा, अक्टूबर के महीने में अगले इसका जो कुछ पदों का अधियाचन तो लोक सेवा आयोग आ गया है, लेकिन जो संख्या वो 200 नहीं हो पा रही है। तो इसमें ये कहा जानकारी मिली है कि अगले महीने तक, इस महीने लास्ट में या अगले महीने तक पदों का जो और अधियाचन है लगभग 140 या 150 के आसपास का जो अधियाचन है वो लोक सेवा पहुंचने वाला है। जैसे ही वो पहुंच जाएगा वैसे ही लोक सेवा धड़ाक से तुरंत आपका जो विज्ञापन है वो निकाल देगा। यानी कि अक्टूबर लास्ट और नवंबर के महीने में आपकी RO ARO की जो वैकेंसी आने की पुष्टि हो गई है। और RO ARO की जो वैकेंसी होती है ये बहुत कठिन है, पीसीएस से भी ज़्यादा कठिन है। सभी लोग इसके लिए आवेदन करते हैं, महत्वपूर्ण पोस्ट होती है, कट ऑफ इसका हमेशा से हाई जाता है। और अब लगातार पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं कि RO ARO का जो अंतर है वो भी काफ़ी कम होने लगा है, बहुत ज़्यादा अंतर रहेगा नहीं। और क्योंकि अब बहुत ज़्यादा लोगों ने ओ लेवल भी कर लिया और उसके समकक्ष भी कर लिया, पहले नहीं था तो इसलिए जो ए आर ओ की जो कट ऑफ थी वो कम जाया करती थी, अब तो समकक्ष भी हो गया है। तो इसके लिए आप लोग दोनों चीज़ों के लिए लगातार पढ़ाई करते हैं। अंतिम सूचना है इलाहाबाद छात्र आंदोलन की, और इलाहाबाद यानी प्रयाग इलाहाबाद विश्वविद्यालय में फीस को जो 4 गुना बढ़ा दिया गया है उसको लेकर के विद्यार्थी आमरण अनशन कर रहे हैं। कल विद्यार्थियों ने कैंडल मार्च भी निकाला, यहाँ पर आप लोग तस्वीरें देख सकते हैं, बहुत सारे लोग साथ भी दे रहे हैं। वास्तव में जो निजी विश्वविद्यालय की तरफ बढ़ रहा है ये केंद्रीय विश्वविद्यालय और ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय में ज़्यादातर ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो छात्र हैं वही आते हैं और 400 गुना जो फीस है वो बहुत ज़्यादा होती है। और इन छात्रों के समर्थन में आज समाजवादी पार्टी की तरफ से भी ट्वीट किया गया है और इसका विरोध किया गया है कि लोकतंत्र की प्राइमरी को बर्बाद कर रही है योगी सरकार। 400 प्रतिशत फीस वृद्धि के विरोध में आमरण अनशन के समर्थन में छात्रों ने मसाल लेकर के मार्च निकाला कल के लिए। और वहीं पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी देखिए ये ट्वीट किया है और इसका विरोध किया है। युवा मंच ने भी राष्ट्रपति को पत्र लिखा है और कहा है कि इसको तत्काल वापस लिया जाए और फीस जो 400 गुना जो 400 प्रतिशत जो फीस बढ़ी गई है वो बिल्कुल गलत है और तत्काल इस मामले में सरकार को दिशा निर्देश जारी करने का कष्ट करें और फीस वृद्धि वापस हो सके। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।